हेलो बच्चों, बड़ी एक अपडेट आ रही है, नई अपडेट है एमपी जनरेशन वाले बच्चों के लिए, जो 2023 का अभी आप लोगों का पेपर कंडक्ट होने वाला है। आप लोगों को पता है कि EXAM PATTERN में 75 क्वेश्चन ट्रेड से आएंगे और 25 क्वेश्चन नॉन टेक से आएंगे। तो अभी बिल्कुल कल ही, मतलब कि आपकी 4 अप्रैल में शाम में ही सिलेबस अपडेट किया है। किसने? एमपी जनरेशन ने नया सिलेबस अपडेट किया है। काफी सब्जेक्ट्स नहीं है, जैसे कंट्रोल सिस्टम नहीं है आपका बेटा, माइक्रो प्रोसेसर, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं है। सोचिए सोचिए, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं है, है ना, ये सारे सब्जेक्ट्स नहीं है वहां पर आपके। आइए, सिग्नल सिस्टम नहीं है। टोटल क्वेश्चन 100 आने हैं, 2 घंटे का पेपर होना है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो बेसिकली 75 क्वेश्चन किसके सिलेबस से आएंगे और 25 किससे आएंगे, बहुत अच्छे से, अ, मेंशन किया हुआ है साइट पे, ठीक है। अब ये मैं पहले इलेक्ट्रिकल का सिलेबस की यहाँ पर डिस्कशन करूंगा बच्चे, और देखेंगे कि इलेक्ट्रिकल में क्या-क्या चीज पूछी है। देखिए, ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग फंडामेंटल्स, ये पूरे कंसेप्ट यहां पर इलेक्ट्रिकल, बेसिक इलेक्ट्रिकल के बारे में इसने दिया हुआ है, और हम लोगों ने जुनून बैच में यूट्यूब पर फ्री ये सब कुछ कंप्लीट किया हुआ है, ठीक है। ये पूरा का पूरा बेटा बेसिक इलेक्ट्रिकल है, ठीक है। आप लोगों का वही सारी चीजें, RMS value, concept of charge, force on the current, है ना, ये आपका सेमीकंडक्टर इंसुलेटिंग मैग्नेटिक मटेरियल। अच्छा, यहां पर इन्होंने थोड़ा सा इंजीनियरिंग मटेरियल का पार्ट इन्होंने यहां पर मेंशन किया हुआ है, तो इस चीज को ध्यान से समझना कि इन्होंने इंजीनियरिंग मटेरियल का जो पार्ट है वो यहां मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो आपको हो सकता है सिलेबस में ढूंढ रहे हो और आप करके ना जाओ तो ये थोड़ा सा गलती हो जाएगी, ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इलेक्ट्रिकल सर्किट के बारे में बोला, वही थ्योरम्स, एसी की जितनी भी थ्योरम्स है सब कुछ ये हमने जुनून बैच में की हुई है। प्लेलिस्ट बेटा आप लोगों की इसी चैनल पे मिलेगी, और हाँ टेलीग्राम लिंक से जुड़ जाओ ताकि अब आगे जो सेशंस आने वाले हैं इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग आएंगे और आपको पता चल जाएंगे। मैराथन हम लोग करने वाले हैं, कंप्लीट सिलेबस हम लोग करेंगे मैराथन के तौर पे। अब यहां पर देखिए आप, star delta connection, balance unbalance system, transient response, ठीक है। अब हम लोगों का यूट्यूब पे बस खाली ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स ऑफ डीसी और एसी नेटवर्क रह गया है, बाकी की सारी चीजें हो चुकी है। तो बेसिक इलेक्ट्रिकल पूरा ये सिलेबस आप लोगों का यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। अब बात करते हैं मेजरमेंट और मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट को लेके। देखिए, कोई बहुत ज्यादा सिलेबस इन्होंने नहीं दिया हुआ है ना, बहुत ज्यादा सिलेबस इन्होंने नहीं दिया हुआ है, वही पूरा मेजरमेंट का बेसिक है ना, सा-, बाकी सारे ब्रिजेस, पोटेंशियोमीटर, जितने भी टाइप्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट होते हैं, क्यू मीटर थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ऑसिलोस्कोप, पोटेंशियोमेट्रिक रिकॉर्डर, एनालिसिस, एनर, देखिए एरर एनालिसिस इन्होंने यहाँ पर साफ दिया हुआ है। इससे जोड़ के ना बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, दिमाग में रखिएगा, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं इससे जोड़ के। सेंसर और ट्रांसड्यूसर, ये देखिए सेंसर और ट्रांसड्यूसर यहाँ पर मौजूद है, ठीक है। Basic of data acquisition system, ये भी एक थोड़ा सा करके जाइएगा बच्चे, थोड़ा नया टॉपिक है।
एक्सटेंशन ऑफ रेंज, रेंज कैसे बढ़ाते हैं वो तो सब लोग लगभग जानते ही हैं। सीआरओ का यूज, फंक्शन जनरेटर, ये थोड़ा एक नया टॉपिक है, ठीक है, और CTPT and earth fault detection कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये थोड़े से हटके टॉपिक है, बाकी तो सब लगभग सारे बच्चे लगभग पढ़ ही लेते हैं। चलिए बात करते हैं इलेक्ट्रिकल मशीन। बेटा इलेक्ट्रिकल मशीन में पूरा सिलेबस दिया हुआ है, कुछ भी टॉपिक नहीं छोड़ा है, ठीक है, सब कुछ दिया हुआ है, कोई भी टॉपिक यहां पर नहीं छोड़ा है, ठीक है। आप देखिए जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, बेटा पावर सिस्टम जो अभी आपकी चल रही है उसमें पूरे में आपका जनरेशन बहुत अच्छी तरीके से डिलीवर किया हुआ है। ये पूरा का पूरा बेटा जनरेशन में कुछ भी नहीं छोड़ा, कुछ भी नहीं छोड़ा, ठीक है। मैं क्या कहूं कि कुछ भी नहीं छोड़ा, सब कुछ, ये सब कुछ करवाया है। Firm power, cold reserve, hot reserve, spinning reserve, base load, peak load, load curve, duration curve, ये सब कुछ बेटा आपको पढ़ाया है और इनसे जुड़े हुए न्यूमेरिकल्स आते हैं, आप लोगों को पता ही है, ठीक है। चलिए अब यहां पर हम लोग ये पूरा, अब देखिए इन्होंने अलग से प्रोटेक्शन को लेके, जो पावर सिस्टम ऑपरेशन और प्रोटेक्शन को लेके सिलेबस को अलग से मेंशन किया हुआ है। और मतलब पावर सिस्टम का सबसे ज्यादा अगर हाईएस्ट अगर किसी का सिलेबस है तो वो पावर सिस्टम का है। अब आप देखो, चाहे आप एमपी के पेपर में चले जाओ, चाहे यूपीपीसीएल में, पावर सिस्टम मतलब हर जगह मचाई हुई है एकदम, ठीक है। पावरट्रॉनिक्स, अब देखिए यहाँ पे एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स तो नहीं दिया हुआ है, पर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स दिया हुआ है। परंतु एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स का बेटा इन्होंने पोर्शन पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के बहाने से पूछ सकता है, ठीक है। अब जैसे एनपीएन पीएनपी ट्रांजिस्टर है तो भाई एनालॉग के मैं आराम से पूछ लेगा, है ना। तो ये बात दिमाग में रखना कि ऐसा नहीं कि एनालॉग बिल्कुल नहीं आएगी। अब वो यहाँ पे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के तौर पे कहीं ना कहीं एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स पूछ सकता है, ठीक है। वर्किंग ऑफ डिवाइसेस, देखो मैं आपको बेटा ये चीज कहूंगा कि वर्किंग, ये हर डिवाइस की जो वर्किंग है थायरिस्टर फैमिली की, ये सब कुछ करके जाइएगा अच्छे से। अब मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन, देखो ये थोड़ा सा इन्होंने यहां पर कम्युनिकेशन का पार्ट दे दिया है, ठीक है। मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन इन्होंने यहां पर दे दिया है, इन्वर्टर कन्वर्टर, ठीक है, industrial control circuit using these devices. अब कंट्रोल सर्किट्स इन डिवाइसेस, मतलब आप ज्यादा मत करिए, मैं आपको बोलूं, ठीक है, आप इसके चक्कर में बहुत ज्यादा डिटेल में मत जाइएगा, बट आप डिवाइसेस को बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। ये आईजीबीटी, एफईटी, जेएफईटी, इनके सिंबल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर इनके सिंबल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सिंबल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग, बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें खासकर जो फैक्ट्स आते हैं, छोटे छोटे फैक्ट्स होते हैं कि भाई मान लीजिए अर्थिंग का साइज कितना, अर्थिंग की स्ट्रिप का साइज कितना होना चाहिए, अर्थिंग की कंडक्टर जो हम अर्थिंग में कंडक्टर इस्तेमाल करेंगे उसका डायामीटर कितना होना चाहिए। तो इससे ना फैक्ट बेस्ड चीजें बहुत पूछी जाएंगी। यूटिलाइजेशन भी आप लोगों का दे रखा है, ड्राइव्स उसमें है, ठीक है, हीटिंग है, इलेक्ट्रिक वेल्डिंग है, एलिमिनेशन, पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट, ठीक है, ये आपका बेटा इलेक्ट्रोकेमिकल, इलेक्ट्रोलिसिस और स्टोरेज बैटरीज के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। बहुत ज्यादा इसमें हार्ड नहीं है चीजें, बट हाँ एस्टिमेशन कॉस्टिंग बेटा थोड़ी टेढ़ी पड़ सकती है। तो आप लोग अगर फैक्ट बेस्ड टॉपिक करना चाहें तो गर्दा उड़ा दिया बैच से आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। वहां पे अलग से एक फोल्डर बनाया हुआ है सभी फैक्ट बेस्ड टॉपिक्स का। हालांकि मैं यूट्यूब पर भी क्लास लूंगा, तो यूट्यूब वाले बच्चे जो हैं वो लोग टेलीग्राम लिंक से जुड़ जाइए, कमेंट बॉक्स में है, तो उनका हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए एक ये नया सब्जेक्ट इन्होंने इंक्लूड किया है, एनर्जी कंजर्वेशन एंड ऑडिट। अब यूपीपीसीएल के लिए तो ये पुरानी बात है, वो तो देता ही देता है, ठीक है। तो एनर्जी कंजर्वेशन एंड ऑडिट, इसके बेसिक्स, ठीक है, एनर्जी कंजर्वेशन मशीन के द्वारा कैसे, मशीन में कैसे एनर्जी बचा सकते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन सिस्टम, हम इलेक्ट्रिकल को इंस्टॉल करते हैं उसमें कैसे एनर्जी कंजर्व कर सकते हैं, और electrical conservation through co generation and tariff, मतलब कुल मिला के टैरिफ जो होती है हमारे, बहुत प्रकार के टैरिफ होते हैं, ठीक है। मैंने यूट्यूब पे और भी लेक्चर्स लिए हुए हैं, बट अगर आपको चाहिए हो टैरिफ के लेक्चर्स तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, टेलीग्राम पे या यहाँ पे मैं लिंक भेज दूंगा आपको। Energy audit of electrical system, energy audit कई प्रकार की होती है, प्रिलिमिनरी ऑडिट और बहुत प्रकार की एनर्जी ऑडिट होती है। तो एमपी में भी ये आ रहा है और यूपीपीसीएल में तो ये आता ही है। अब ये टेक्निकल का सिलेबस है जो कि 75 क्वेश्चन यहां से आएंगे टेक्निकल के, ठीक है। अगर मैं बात करूं बच्चे, अगर मैं बात करूं नॉन टेक के सिलेबस की, बाकी के 25 नंबर बेटा ये नॉन टेक के सिलेबस से आएंगे। और थोड़ा सा यहां पर चेंज है कि देखिए ये जो जनरल नॉलेज और अवेयरनेस दी हुई थी इसने इंडिया की, ये ना, ये पहले 10 नंबर की थी, बट अब 5 नंबर की हो गई है, सब कुछ 5 नंबर के हैं, ठीक है। न्यूमेरिकल एबिलिटी मतलब एप्टीट्यूड 5 नंबर का, रीजनिंग 5 नंबर की, जनरल इंग्लिश 5 नंबर की, ठीक है। और एक चीज और बढ़ा दी इन्होंने कि power sector related general awareness, मतलब कि based on publicly available information. इसमें क्या पूछेगा कि एमपी से जुड़ा हुआ जितने भी, ठीक है, आप पहली प्रायोरिटी एमपी को देना और थोड़ी सी भैया इंडिया को भी दे देना, क्योंकि यहां पर इसने मेंशन नहीं किया कि केवल एमपी के लिए है, ठीक है। कौन कौन से पावर प्लांट है एमपी में, कहां कहां पर स्थित हैं, कितने मेगावाट के हैं और पूरे भारत में कितने हैं, कहां कहां पे मौजूद हैं। थोड़ा सा इससे रिलेटेड बेटा आप लोगों के 5 मार्क्स का यहाँ पर क्या होगा बेटा, ये पूछा जाएगा। तो 25 नंबर का बेटा बचा हुआ ये है आपका पूरा का पूरा डिटेल नॉन टेक की उसने दी हुई है, ठीक है। तो 75 टे-, टेक्निकल में, 25 इसमें, और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, अच्छे से करिएगा। और मैराथन सेशन हम लोग सिलेबस के अकॉर्डिंग कंडक्ट करने वाले हैं, आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइए जो कमेंट बॉक्स में है। टिल देन थैंक यू, और सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप पाएंगे कोई भी नई अपडेट का। Thank you.